तो फाइनली आ चुके हैं सूर्या एंड बॉबी देओल की कंगुआ के एक और एपिसोड में वापस। तो आज बॉक्स ऑफिस में डे नंबर थ्री चल रहा है एंड सैटरडे है। भाई देखेंगे आज के लिए हमें क्या फाइनल एडवांस कलेक्शन है वो देखने को मिला है। देखो सबसे पहले बात करेंगे हमारे पास क्या ऑफिशियली फिगर है day number one and day number two क्या अर्ली एस्टिमेट्स है वो निकल के सामने आए हैं। आज कोई याद होगा कि ये रिलीज से काफ़ी दिन पहले की बात है कि प्रोड्यूसर साहब को पूछा गया था कि जो भाई साउथ के हम मैक्सिमम पोस्टर देखते हैं, भाई इनका पोस्टर का कोई ना कोई हाथ है ना कोई पैर है, क्या सीन है, क्या आपके टाइम भी ऐसा होगा? तो भाई मेकर्स ने कहा था कि जब हमारी फिल्म मैदान पे उतरेगी एंड अगर भाई किसी को ट्रस्ट ना हो तो हम भाई अपने जो जीएसटी बिल है वो भी सोशल मीडिया में डाल देंगे, ये कहा था भाई मेकर्स ने। एंड पहले दिन जो ऑफिशियली पोस्टर दिया है भाई मेकर्स ने, जो नंबर निकल के सामने आया है एंड उसके बीच में गैप है। एंड अभी जो फैंस फैंस तो नहीं बोलेंगे, वो न्यूट्रल ऑडियंस भाई वो टैग कर रहे हैं यहाँ पे उनको कि भाई बताओ एंड थोड़ा डिटेल्स में शेयर करो कि ये नंबर है वो कैसे आए हैं। देखो जो आपने पहले कहा था एंड बात भाई आपको रिप्लाई तो देना पड़ेगा। That's the makers भाई क्या करते हैं, फिलहाल छोड़ो, बात करते हैं गाइस अब डे नंबर वन की क्या नंबर निकल के सामने आया है एंड डे नंबर टू में फिल्म भाई क्यों हो गई क्रैश, भाई इतना ज़्यादा हमें ड्रॉप देखने को मिला है। एंड ये भी बताएंगे लास्ट में कि एक्चुअल में फिल्म को कितना चाहिए बॉक्स ऑफिस में हिट होने के लिए। एंड मेकर्स की बात करें, सॉरी भाई डायरेक्टर की बात करें शिवा की, एंड उन्होंने ऑफिशियली कंफर्म भी कर दिया कि पार्ट टू भी आएगा, which means कि उनको ये भी उम्मीद है कि आने वाले टाइम में कंगुआ बड़ा जंप लेगी। एंड उन्होंने ये भी कंफर्म कर दिया कि भाई ये सूर्या की करियर की हाईएस्ट ओपनिंग लेने वाली फिल्म है, आने वाले टाइम में दो चार दिन के अंदर अंदर जो उनकी लाइफ टाइम जिन्होंने कलेक्शन किया है उनको ये ओवरटेक है वो कर देगी। ये काफ़ी बड़ी फिल्म है, रिकॉर्ड्स तोड़ रही है। एंड क्या भाई ये सब कहना सही है? तो बात करते हैं इसके आगे बढ़ो सर आपको क्या करना है, day wise advance booking, day wise question of reports हो, सब कुछ अपडेट्स आपको इसी तरह पर मिलता रहेगा। एंड जब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो भाई, जल्दी से करो चैनल को सब्सक्राइब इस तरह अपडेट इस वीडियोस के लिए। तो नंबर वन सबसे पहले ओपनिंग डे कलेक्शन वो देख लेते हैं। तो एपी तेलंगाना वन दशमलव eight two C R share आया तेलुगु स्टेट से, जिसका ग्रॉस है छह करोड़ एंड तीस lakh including three D. Next Tamil Nadu eleven दशमलव four five C R gross कमाई की है। भाई मुझे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थी कि तमिलनाडु से बीस करोड़ से ज़्यादा एटलीस्ट भाई कलेक्शन है वो आना ही चाहिए ओपनिंग डे, बट भाई ग्यारह crore and forty five lakh, very decent. Amaran सोलह करोड़ से ज़्यादा ओपनिंग ओपनिंग डे में, क्या हाइप था भाई, कुछ भी नहीं, प्रमोशन कुछ भी नहीं। एंड नेक्स्ट कर्नाटका टू दशमलव two five C R decent, Kerala four दशमलव टू जीरो सी आर काफ़ी बढ़िया। And next Hindi and rest of India Four दशमलव seven five C R and only for Hindi language three दशमलव five four C R net collection किया, साढ़े तीन करोड़ के आसपास। एंड ये कुछ डोमेस्टिक से भाई कमाई आई है opening day. And overseas eleven दशमलव nine five C R. World wide में नियरली फोर्टी वन करोड़ के आसपास कमाई की है। मैंने ओपनिंग डे इवनिंग के टाइम एपिसोड अपलोड किया था कि थर्टी एट से लेकर फोर्टी करोड़ के आसपास मुझे ओपनिंग डे कलेक्शन है वो दिख रहा है। एंड ऑलमोस्ट भाई कुछ इतनी ही कमाई है वो की है। And pre plus day one overseas nearly twelve C R के आसपास। चलो ओवरसीज मैंने शुरू से कहा था भाई ज़्यादा हमें हाइप नजर अब वो नहीं आ रहा है। थोड़ा डिटेल्स भाई देखें, overseas North America three दशमलव seven four C R, Middle East three दशमलव zero four C R and Malaysia one दशमलव two seven C R, UK one दशमलव zero four C R and Sri Lanka साठ लाख, रिकॉर्ड ब्रेकिंग ओपनिंग श्रीलंका के अंदर। नेक्स्ट ऑस्ट्रेलिया थर्टी एट लाख। ये कुछ भाई मेन मेन कंट्रीज का नज़ारा है। टोटल इलेवन दशमलव nine five C R and total world wide में फोर्टी वन करोड़ के आसपास हमें काफ़ी भाई डिसेंट ओपनिंग देखने को मिली। ये पिक्चर हम हंड्रेड सी आर ओपनिंग देख रहे थे, वेंटियान जैसी फिल्म को खत्म and the greatest of all time शायद रिकॉर्ड तोड़ सकती है भाई। विजय की जो गॉड फिल्म आई थी कुछ भी हाइप नहीं था, गाने डिसास्टर, बट फिल्म ने ओपनिंग क्या ली भाई। एंड तमिलनाडु बॉक्स ऑफिस की बात करें 24 हाईएस्ट ओपनिंग तो गॉड नंबर वन पे है थर्टी वन दशमलव five zero C R and Vijay का भाई कुछ अलग ही स्टारडम है। एज अ तमिलनाडु की बात करें, अब तक की बात करें चार फिल्में हैं उनकी, तमिलनाडु 30 करोड़ से ज़्यादा ओपनिंग, बाकी किसी भी एक्टर की एक भी फिल्म नहीं है जिसने तमिलनाडु से 30 करोड़ से ज़्यादा भाई ओपनिंग डे कलेक्शन है वो किया हो। एंड नेक्स्ट भाई वेंटियान है ट्वेंटी दशमलव टू जीरो सी आर रजनीकांत जी की। नेक्स्ट अमरन अभी आई थी रिसेंटली सिक्सटीन दशमलव five zero C R and next Indian two है थर्टीन दशमलव zero five C R. Next अब आ चुकी है Kanguva. And world wide opening की बात करें uh, 2024 ओनली फॉर कॉलीवुड तो the greatest of all time number one पे है 106 सीआर। हाँ मेकर्स ने ऑफिशियली पोस्ट 127 128 करोड़ के आसपास दिया था, बट हम वो नहीं ले रहे हैं, ठीक। नेक्स्ट है Vettaiyan 67 CR, next Indian 2 55 CR and next भाई अब आ चुकी है ये वाली फिल्म। एंड ये कुछ भाई अब तक का लेखा जोखा है। एंड टॉप ओवरसीज बिजनेस की बात करें ओपनिंग डे तो नंबर वन पे the greatest of all time 47.45 CR and next है वेंटियान 26.77 सीआर, नेक्स्ट है इंडियन 2 25.33 सीआर एंड नेक्स्ट अब ये आ चुकी है अभी आ, कंगुआ। तो भाई ये है कुछ ओपनिंग का लेखा जोखा। बात करें अब डे नंबर टू की, फ्राइडे हमें क्या भाई नंबर है वो देखने को मिला है एंड uh, कितना अच्छा हमें होल्ड है वो देखने को मिला है। तमिलनाडु फोर दशमलव सेवन जीरो सी आर के आसपास अर्ली एस्टिमेट्स है वो देखने को मिल रहे हैं। पचास परसेंट से भी ज़्यादा हमें ड्रॉप देखने को मिला है comparison to day number one.
चलो साउथ में हम ये सब देखते हैं। I think so ये भाई थोड़ा सा हमें ज़्यादा ड्रॉप है वो देखने को मिला है। नेक्स्ट केरला लगभग 60 lakh collection second day, huge drop, crash हो चुकी है, बिल्कुल डिसास्टर डे नंबर टू गया केरला के अंदर। नेक्स्ट कर्नाटका 80 लाख खत्म। एंड बाकी एपी तेलंगाना तीन करोड़ के आसपास दिख रहे हैं। Let's see, अब देखते हैं, वेट करते हैं, बट ब्लॉक सीट्स काफ़ी ज़्यादा, नंबर थोड़ा here and there है वो जा सकता है। एंड रेस्ट ऑफ इंडिया साढ़े तीन crore and only for Hindi language two दशमलव five zero C R net collection है वो दिख रहे हैं। एंड टोटल जाएगा इलेवन दशमलव nine zero C R gross domestic अपने day number two. Day number one nearly twenty eight crore twenty nine crore के आसपास एंड डे नंबर टू इलेवन दशमलव नाइन जीरो सी आर, भाई सत्तर परसेंट के आसपास ड्रॉप देखने को मिल रहा है nearly. And overseas something around तीन करोड़ के आसपास फिगर है वो दिख रही है, which means के फिफ्टीन करोड़ के आसपास नंबर है वो आने वाला है अपने day number two world wide पंद्रह करोड़ के आसपास। एंड पहले दो दिनों की फिगर जाएगी छप्पन crore, fifty six only for domestic लगभग चालीस करोड़ के आसपास। एंड ये गाइस काफ़ी ख़राब ओपनिंग है। पहले दो दिनों में तमिलनाडु नियरली सोलह करोड़, भाई इतना तो अमरान ने अपने ओपनिंग डे कलेक्शन है वो किया था। देखो अब हॉलीडे को आप फिलहाल छोड़ो, बट बिजनेस तो भाई एटलीस्ट अच्छा आना चाहिए था। ये फिल्म काफ़ी बड़ी थी एंड फिल्म को भाई हिट होने के लिए कितनी कमाई है वो करनी होगी, कई सारे पूछ रहे थे, तो भाई समथिंग अराउंड साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास वर्ल्ड वाइड कलेक्शन, जो गाइस मुझे ये नंबर ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल दिख रहा है। एंड यहाँ से अगर ये फिल्म भाई 150 C R two hundred C R के आसपास भी वर्ल्ड वाइड कमाई कर लेती है, तब भी एक बड़ा अमाउंट है वो रहने वाला है, जो कि मुझे भाई यहाँ तक भी जाना काफ़ी मुश्किल लग रहा है। ओनली फॉर डोमेस्टिक की बात करें हंड्रेड सी आर ग्रॉस कमाई भी कर ले तब भी बड़ी बात है। Let's see, अब देखते हैं कि आने वाले टाइम में हमें किस तरह भाई बड़ा जंप है वो देखने को मिलता है। जो कि डायरेक्टर शिवा, उन्होंने Kanguva part two officially announcement कर दी। उन्होंने कहा कि मेरी नेक्स्ट फिल्म अजीत कुमार के साथ रहने वाली है एंड नेक्स्ट फिर मैं काम करूंगा कंगुआ टू पे। क्या कंगुआ वन पहले सबसे बड़ी सुपर हिट या फिर हिट हो पाएगी सबसे पहले, अब ये देखना दिलचस्प है वो रहने वाला है। एंड मेकर्स ने ऑफिशियली पोस्टर दिया कल, ये आप सभी के सामने ही है। अब हमारे पास कम नंबर है एंड ये वाला पोस्टर काफ़ी आगे जा रहा है। हम ये नहीं बोल रहे कि भाई फेक है, ऐसा है वैसा, नहीं नहीं, हमें बस भाई डिटेल्स में बता दो कि ये नंबर कैसे आया। हमारे पास जो ओवरसीज नंबर है मैंने शेयर कर दिया, main main countries domestic number share कर दिया। आप सबको पता है कि हमारे पास जब ये नंबर नहीं आ पाता जो मेकर्स ऑफिशियल पोस्टर वो देते हैं, तो हम वो वाला नंबर है वो नहीं पकड़ते हैं। वेंटियन ओपनिंग वीकेंड ऑफिशियली पोस्टर 240 करोड़ के आसपास था। फिल्म लाइफ टाइम लगभग 260 करोड़ के आसपास फिनिश है वो कर रही है, वीकेंड में 240।
वो भाई हमारे पास नंबर नहीं था। हमारे हिसाब से वेंटियान एक एवरेज एंड एक फ्लॉप फिल्म है, जो कि अकॉर्डिंग टू मेकर्स वो एक बड़ी सुपरहिट एंड ब्लॉकबस्टर फिल्म है। जो कि अमरन की बात करें, ये भाई काफ़ी अच्छी इन्होंने कमाई की है, इवन फिगर भी दी है और अच्छा कलेक्शन भी की है। एंड आज की बात करें डे नंबर थ्री क्या कलेक्शन है वो आ सकता है। देखो एडवांस कंपैरिजन टू यस्टरडे लगभग 20% हमें जंप देखने को मिल रहा है ओनली फॉर एडवांस। और आज सैटरडे है, उम्मीद करेंगे हमें अच्छा खासा कलेक्शन है वो देखने को मिलेगा। एंड सात से लेके आठ करोड़ के आसपास आज तमिलनाडु से भाई कलेक्शन है वो आए, ये हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और एटलीस्ट भाई इतनी कमाई है वो आनी ही चाहिए। And only for Tamil Nadu तीन करोड़ एंड तीस लाख एडवांस है एंड एक लाख तीस हज़ार से ज़्यादा टिकटें हमें सोल्ड आउट है वो देखने को मिली हैं। तो let's see, अभी देखना दिलचस्प होगा कि क्या कमाई आएगी फाइनल। एंड ओवरऑल हम फिफ्टीन सी आर प्लस भाई उम्मीद कर रहे हैं कि इतनी कुछ भाई कमाई आए डोमेस्टिक से आज fifteen C R plus gross. Let's see, आप देखते हैं कि भाई इतना आ पाएगा या फिर नहीं। एंड बाकी डे वाइज एडवांस बुकिंग हो, डे वाइज कलेक्शन ऑफ रिपोर्ट्स हो, सब कुछ अपडेट्स आपको इसी जगह पर मिलता रहेगा। तो मिलता है नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए।